हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हो? लगभग ठीक ही होंगे। ये हमारा प्री बोर्ड जो आ गया है पेपर, इसका हमने साइंस का बना लिया है, ये इंग्लिश का बना रहे हैं। साइंस का आप लोग ना देखे होंगे तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगी, आप लोग वहां से देख सकेंगे। ठीक, ये है प्री बोर्ड जो कि ये ऊपर लिखा है प्री बोर्ड Kaksha 10vi English। ये मैक्सिमम 80 नंबर, ये 3 ओवर्स। ठीक, इंस्ट्रूमेंट ये लिखा है ऑल the question. ठीक, चलिए हम क्वेश्चन में चलते हैं डायरेक्ट, आप लोग देखेंगे। और हमारी एक रिक्वेस्ट है, लाइक कमेंट शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए। सब्सक्राइब नहीं आ रहा है उसमें, बहुत देख लिए लेकिन सब्सक्राइब नहीं आप लोग कर सकते हैं, करिए सब्सक्राइब सपोर्ट। चलिए मैं आगे क्वेश्चन इसका हल करता हूँ। ठीक दोस्तों, क्वेश्चन हल करा रहा हूँ। प्री बोर्ड आके हर क्वेश्चन आएंगे, फिर इसके बाद प्रश्न बैंक का सोल्यूशन भी आएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। ठीक, ये हमारा पहला है long ago in Mowgli there, ये ठीक, ये पैसेज है। इसका सबसे पहले हम आंसर डायरेक्ट करेंगे, इसका आंसर पहला होगा। पहला जो ए ऑप्शन है इसका आंसर वही होगा। चलिए नीचे देखते हैं। नीचे फिर ये हमारा क्वेश्चन 2 आ गया, the people has show the gold picture. जैसा कि ये टिक लगा हुआ है, ये हमने पेपर में लगाया था, ये इसका ये होगा सी नंबर। और the empires ये तीसरे का होगा सी नंबर। ठीक, चौथे का होगा ए हैमफुल, पाँचवें का होगा गेटिंग ओल्ड। आप लोग देख सकते हैं ये बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए आगे देखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि और नए नए वीडियो मिले। चलिए देखते हैं आगे। अभी हमें किसका बनाना, अभी हमने साइंस बस का बनाया, ये इंग्लिश का है, फिर और बनाएंगे, तब तक के बने रहिए। दोस्तों ये हमारा दूसरा जो क्वेश्चन है, इसमें भी क्या है, read the following passage and answer the question given below. इसमें भी क्वेश्चन आंसर का करना है। तो पहले का होगा, जैसे कि दिख रहा है नीचे थोड़ी, डायरेक्ट इसे क्वेश्चन में चलते हैं। ये क्वेश्चन है, पहले का होगा वेल ए ऑप्शन, और दूसरे का भी ए होगा, कुकिंग होगा, क्योंकि वेजिटेबल ऑयल मैंने यूज्ड कुकिंग में होता है। ठीक, तीसरे का जो है इसका ये होगा लीवर, चौथे का ब्लूबर, ठीक, और ये पांचवें का जो है प्रोटेक्शन होगा, लास्ट वाला। पहले का ए नंबर, दूसरे का भी ए, तीसरे का सी, चौथे का बी नंबर और पांचवें का डी नंबर। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, इसमें हम पूरा आंसर करेंगे एक ही वीडियो में इसका। ये पैसेज है, read the passage and make note on it and also given a suitable title. ये जो हमें दिया है इसमें हमें नोट टाइटल बनाना है, उसको भी देखते हैं। चलिए नोट टाइटल देख लेते हैं दोस्तों।
जैसा कि दोस्तों अभी हमने उधर नोट टाइटल देखने की बात की थी, जो कि इधर ये नोट टाइटल है। टाइटल इसमें क्या लिखा है, the heart is a one mode component human body लिखा है। तो इसमें क्या होगा टाइटल, टाइटल हमारा ये होगा, नीचे लिखा है title, title human heart, heart ये होगा टाइटल, जो ये लिखा है नीचे लिखा है, लगभग दिख ही रहा होगा, ये होगा टाइटल। बाकी के ये नोट्स, ये ऊपर क्या लिखा है, ये नोट्स लिखे हैं यहाँ पास, मतलब ये हमारे सारे ये नोट्स हैं, ये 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 और एक नीचे है, ये भी सारे हमारे क्या हैं, नोट्स हैं। और ये टाइटल, ये नोट्स है, एक दो तीन चार पाँच पॉइंट में नोट्स है, ठीक, टाइटल। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। तो दोस्तों ये हमारा क्वेश्चन फोर है। क्वेश्चन फोर में क्या कहा है, you are Anoop Sharma study government higher secondary school Rewa, write an application principal to your request him in issue your transfer certificate because your father has been transfer to Bhopal. ये हमें आपके पेपर में जहाँ ये लिखा होगा, ये जो लिखा होगा नाम, जैसे कि ये स्कूल का नाम ये दिया है तो हम वही लिखेंगे। आपका में ये ना पूर्व दिया, अब मतलब अनूप दिया होगा, यही रहेगा। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो दोस्तों जैसा कि ये चौथे नंबर में जो हमारा एप्लीकेशन था, you are Anoop Sharma study government, ये यहाँ भी लिखा है। ये क्वेश्चन है, शुरू में ये देख रहे हैं क्वेश्चन वही है, ये भोपाल, ये चार नंबर का आएगा इसलिए यहाँ फोर लिख गया है। चलिए इसका एप्लीकेशन ये है, to the principal government higher secondary school Rewa. फिर ये सब्जेक्ट क्या लिखा है, रिक्वेस्ट टू, यहाँ हमें लिखना है इशू, यहाँ इशू होगा, फिर क्या होगा टीसी ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, ये इशू ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, बस हमें यही लिख देना है रिक्वेस्ट टू ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट। तो दोस्तों इसके नीचे देख सकते हैं ये एप्लीकेशन विथ रिक्वेस्ट आई है, Anoop Sharma student class tenth B world like, यही हमें लिखना है, बस इतना ही हमें एप्लीकेशन में लिख देना है, ठीक। तो दोस्तों देख सकते हैं अभी हमने यहाँ पास जो बताया रिक्वेस्ट वो अभी एक मिनट बना के दिखाते हैं। तो दोस्तों जैसे हमारा ये क्वेश्चन फोर है, अभी हमने बताया भी, ये उसका हमने यहाँ पास लिख दिया इशू ए ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, बस हमें इसी तरह एप्लीकेशन कर देनी है। क्वेश्चन फोर ऊपर भी लिखा है। चलिए क्वेश्चन फाइव देखते हैं, ये हो गया है। अब क्वेश्चन फाइव देखते हैं, क्वेश्चन फाइव में क्या है, चलिए देखते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन फाइव में ये हमारा क्या है, राइट ऐसे, मतलब ऐसे लिखना है। ऐसे हमें किस पर लिखना है, मैं बंडर ऑफ साइंस पर लिख लिया, आप लोग देख सकते हैं। ये हमारा ऐसे है, बंडर ऑफ साइंस लिख दिया यहाँ पास।
फिर ये पहला point introduction, scientific invention, means of communication, computer. ठीक है, एक दो तीन चार पॉइंट हो गए। चलिए आगे देखते हैं। हमें यही लिखने हैं निबंध, एप्लीकेशन, जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं ऐसे, हिंदी में बोलते हैं निबंध। वो एप्लीकेशन सॉरी ऊपर बोल गया था, ऊपर था इसीलिए। चलिए कंप्यूटर है, फिर medicine and surgery, disadvantage of science, conclusion. ठीक दोस्तों, हमें इतना ही करना है। ये कंक्लूजन है, ये डिसएडवांटेज ऑफ साइंस एक, तो ठीक ये हमारे हो गए। एक बार और देख लेते हैं। ये इंट्रोडक्शन एक दो तीन चार पाँच छः सात, पूरे सात पॉइंट हैं, इतना हमें करना है। तो दोस्तों इसके आगे चलते हैं क्वेश्चन छः में। तो जैसा कि दोस्तों अभी हमने क्वेश्चन फोर का आंसर बता दिया है, हमने क्वेश्चन हम वंडर ऑफ साइंस का निबंध लिखे थे। ठीक, तो चलिए क्वेश्चन आगे देखते हैं। क्वेश्चन आगे हमारा छठवां है। छठवें में लिखा है on the basic of picture given below describe how we can keep observation fit and healthy. इसमें हमें जो पैराग्राफ देता है क्या है, गिवन पिक्चर बिलो। ठीक, इसका आंसर हमें देखते हैं, ये जो बना है डायग्राम इसका आंसर देखते हैं। चलिए तो दोस्तों हमने उधर क्वेश्चन देखा और इधर आंसर आगे फटाक। तो दोस्तों आंसर में यही लिख देना है। आंसर लिखा ये पिक्चर वहाँ बनी थी, ये पिक्चर यहाँ है, हमें आंसर में यही लिख देने हैं। ठीक, बर्ड की बर्ड, बर्ड नहीं बोला इसलिए हम इसे इतने में लिख देंगे, चल जाएगा। तो दोस्तों चलिए आगे देखते हैं। तो दोस्तों ये नीचे भी लिखा है, थोड़ा इसे भी लिख देंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। मतलब हमें इतना पूरा लिख, जितना स्क्रीन में दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को, ये आंसर लिखा है, फिर यहाँ गुड से नेचुरल, फिर ये एक्सरसाइज। ठीक, ये सही रहेगा लिखने के लिए। हमें क्या बोलते हैं, फिट एंड हेल्दी रहने के लिए क्या करना चाहिए, तो जो कि हमने ये बता दिया पूरा। आप लोग देख जितना स्क्रीन में है इतना लिख सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारा आ गया section C grammar. Section C में ग्रामर है। पहले का होगा एन, जैसा कि टिक किया हुआ है, एन होगा, फिर ऑफ होगा, फिर बिकॉज होगा, फिर शुड होगा, फिर बिकॉज होगा, फिर एनी होगा। ठीक है, जो हमारे ऑप्शन किए हैं ये बिल्कुल राइट हैं। ठीक दोस्तों, तो आगे चलते हैं। आप लोग देख सकते हैं, मैं इसको ये आप लोग देख सकते हैं जिसमें जिसमें रेड है वही हमारे राइट आंसर है। चलिए देखते हैं do as directed.
Do as directed में क्या है, रवि is very inter, देखो देखिए पहला जो है उसमें क्या बोला है, combination the sentence so that. So that के मतलब वही जैसे हमें सो that क्या बोला है, सो that use करना है, तो कहीं भी आप लोग देख सकते हैं अगर वेरी है तो वेरी को हटाएंगे, सो लगाएंगे, ठीक। और जब यहाँ जोड़ना है तब यहाँ हमें दैट लगा देना है, बस यही हमें सो that का यूज में करता ही है, ठीक दोस्तों। तो आप लोग देख सकते हैं, बाकी किसका यूज का मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा किसी दिन, अभी तो नहीं बना पा रहा। चलिए अभी इसका बस सोल्यूशन कर रहे हैं। फिर क्या है, children and making toys change the voice, इसे हमें वॉइस में करना है, जो कि आप लोग नीचे देख सकते हैं, ये हमने वॉइस में कर दिया है, ठीक। Children are making to voice, ठीक। The toy are made by the children, ये है इसका, ठीक। ये दिख रहा होगा, ये, ये आंसर है हमारा, और ऊपर क्वेश्चन बोला था। तो दोस्तों तीसरे में क्या है, इफ़ यू रन फास्ट, आप लोग देख सकते हैं, मैं आंसर में जाके चलता हूँ। क्या बोला है, unless in place of if, मतलब इफ़ के जगह पे हमें अनलेस लगा देना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ इफ़ है तो हमें ये अनलेस यूज करने के लिए बोला है तो वहाँ अनलेस लगा देंगे। बाकी के your turn fast, fast, बाकी के इफ़, इफ़ हमें कहाँ लगाना है, वो क्या बोला है, देखिए देखिए sentence using unless in place of if, मतलब इफ़ के स्थान पर हमें अनलेस रखना है बस। बाकी के पूरा सेंटेंस कहीं भी आएगा, अगर पेपर वार्षिक में भी आया तो ये इफ़ के जगह पे हमें अनलेस लिख देना है बस। ये जैसे यहाँ पास कर दिया है, ठीक दोस्तों, सही होगा, सही है पूरा, बिल्कुल लगभग आपको सही दिखता होगा, ये बोलना था। आगे क्या है, he did her work well change into negative, इसे हमें निगेटिव में बदलना है। तो निगेटिव में बदलने के लिए he did not do this well, ये बिल्कुल राइट है, he did not do this work well, ठीक दोस्तों। आगे चलते हैं। जैसा कि दोस्तों ये हम पाँचवें में आ गए, पाँचवें में लिखा है they are selling their house change into present perfect tense. ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हमें करना है, तो they have, ये प्रेजेंट परफेक्ट का हैव लगा दिया। प्रेजेंट परफेक्ट, परफेक्ट में क्या लगता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म ये लगा दिए, their house, ठीक दोस्तों, ये भी सही है। फिर छठवें में क्या है, छठवें में combination the sentence using who, इसमें हु का ही उपयोग करना है। तो हमने पूरा सेंटेंस ये शुरू का वही है, सीमा इज माय सिस्टर, यहाँ हु लगा दिए, फिर ये इसको हटा दिए, फिर he sitting at the last bench, बस ऐसा ही करना है हमें दोस्तों। आगे क्वेश्चन नौ में चलते हैं। क्वेश्चन नौ, क्वेश्चन नौ ये है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, इसमें छः में छः करना है। ये जैसे कि टिक लगा है। How much money did Lencho want, पहला होगा सौ पीस, ये होगा दोस्तों। फिर दूसरे का डस्ट ऑफ सो, फिर इट इज पीपल, फिर इसका क्या होगा, इसका किट्टी होगा दोस्तों, ये गलत है, ठीक, फिर इसके आगे she made fun and here. दोस्तों ये तो क्वेश्चन अभी हम सॉल्व करना है। इसका भी दोस्तों क्या होगा, डी नंबर होगा, जो कि ये भी गलत है। ठीक दोस्तों, चलते हैं। अगर आप लोग को जो सही लगे कमेंट में बताइएगा। मेरे समझ से ये दोनों वही होंगे जितने में हमने टिक लगा दिया। आगे देखते हैं, ये है कोरिंग, क्या लिखा है, कोर्ग इन फॉर्मन फॉर, इसका होगा कॉफी, सही है। इसके आगे होगा अंडर पीपल ट्री, जी ये भी होगा, ये भी गलत है, अंडर पीपल ट्री। ठीक दोस्तों, ये जो हमने तीन गलत किए ये ये इनका आप लोगों को पता होगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बाकी के आगे देखते हैं। ये आगे दोस्तों, read the following answer for the question given below. इसमें से ये जो क्वेश्चन है इन्हें हमें आंसर करना था। पहले का सही है दोस्तों, लोट ए लेटर टू गॉड। ठीक, ये हमारा पेपर ख़त्म हो गया। दूसरे में चलते हैं। ये वेयर वाज लंचो स्वीटेड, इसमें भी ये। तीसरा फाइंड आउट ऑफ, ये भी सही है। आगे चलते दोस्तों, ये बी में आ गया, बी में भी जैसे टिक लगा होगा आप लोग देख सकते हैं, बस यही है। फिर हम आगे क्वेश्चन आंसर में दोस्तों ग्यारहवा, ग्यारहवा में है क्वेश्चन आंसर what is Lencho, जैसा कि आप लोग देख ही सकते हैं ये क्वेश्चन दूसरा है। ठीक दोस्तों, ये तीसरा है, वाई बाजी थे फ्लाई, ये चौथा है। ठीक दोस्तों, आगे चलते हैं, देखते रहेंगे क्वेश्चन। ये क्वेश्चन पांचवा है, कहाँ पास ये है पांचवा, ये छठा, ये सेवन्थ। ठीक, लेकिन हमें कितने करने हैं, एनी सिक्स, मतलब हमें ये जो सेवन्थ है इसी में आप लोग छः कोई लिख देंगे बस। चलिए आगे देखते हैं। Question twelfth, any following question poetry to about तीस वर्ड, इसमें दो करना है, तो आप लोग देख सकते हैं ये क्वेश्चन है, इनमें से दो करना है, तीन दिया है, चाहे आप ये कर दीजिए या फिर ये करिए या ये, तीन है हमें करना है, दो में से इसमें क्या बोला है, दो करना है, तीन दिया है, दो करना है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन तेरह है, any the following question about तीस वर्ड, इसमें दो करना है।
एनी टू लिखा है, ये लिखा रहता है यहाँ पास एनी टू। चलिए आगे देखते हैं। ये क्वेश्चन पहला ये है, ठीक दोस्तों, दूसरा, तीसरा। आप लोगों को इन्हीं में से दो कोई चूज कर लीजिए, लिख लीजिए। चलते हैं आगे क्वेश्चन चौदह में। क्वेश्चन चौदह, any the following question in about पचहत्तर एनी टू, इसमें से पचहत्तर वर्ड में लिखना है कोई दो। तो क्वेश्चन हमारा पहला ये है, जैसा कि आप लोग देख ही रहे हैं। चलिए हम भी पेपर में आ जाते, पेपर खोल लेते। दोस्तों हमारे पास ये गवर्नमेंट का पेपर था जो कि आप लोग ने शुरू में देखा, पीला पीला है वही स्वीटेड। ठीक दोस्तों, ये है पहला, आप लोग लिख सकते हैं पचहत्तर वर्ड बोला है जो कि ये ठीक है पचहत्तर वर्ड के लिए। चलिए क्वेश्चन दो देखते हैं। तो दोस्तों ये क्वेश्चन दो ये दिया है, how did Mendel's human change his life, यही क्वेश्चन है दूसरा। तीसरा क्वेश्चन ये है, तो आप लोग टू बोला है, क्या बोला है, एनी टू बोला था, तो आप लोग कोई दो कर लीजिए जो अच्छा लगे चूज करके। आगे देखते हैं क्वेश्चन पंद्रह। तो दोस्तों क्वेश्चन पंद्रह यही है, ये क्वेश्चन आंसर द फॉलोइंग, इसमें वन करना है, ठीक वन करना है, ये एक क्वेश्चन है, ठीक, और ये एक दूसरा क्वेश्चन है जो कि हमने दोस्तों पहला क्वेश्चन कर लिया है। ठीक, पहला क्वेश्चन ये है write and the tiger of the zoom, ये इसका हमने पचहत्तर वर्ड में एनी वन करना है, तीन नंबर का आएगा, जो कि हमने ये दोस्तों कर लिया है, ये वाला हमने नहीं किया। बाकी क्वेश्चन अथवा ये है, आप लोग से आता होगा तो करिएगा, वरना ऊपर वाला सही है, बिल्कुल राइट, ये कर लीजिए बस। दोस्तों आगे चलते हैं क्वेश्चन सोलह। तो दोस्तों ये हमारा क्वेश्चन सोलह है, क्वेश्चन सोलह हमने दोनों शूट कर दिया, आप लोग देख सकते हैं। वाई डिड सो एम्प्लॉयड, आप लोग जो इच्छा हो वो कर सकते हैं, चाहे पहला कीजिए या दूसरा, कर करना एक ही है। क्या बोला है, एनी वन, एनी वन बोला है मतलब एक हमें करना है, चाहे ये ऊपर वाला कीजिए या और कीजिए, बस आप लोग दोस्तों जो अच्छा लगे वही कर लीजिए। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि इसी तरह हमारे चैनल में वीडियो आते रहेंगे। तीन तीन जो हमने ऑप्शन बताया उसका आप लोग दोस्तों बता सकते हैं कमेंट में। बाकी के लाइक कमेंट शेयर करिए, सपोर्ट भी कीजिए दोस्तों। सब्सक्राइब नहीं आ रहे हैं इस समय, वीडियो बस देख रहे हैं। तो दोस्तों थैंक्स वीडियो देखने के लिए। दोस्तों हमारे चैनल में भी प्रश्न बैंक के आ रहे थे कुछ क्वेश्चन जो कि आए हुए हैं। अब ये प्री बोर्ड का रहा, बाकी के हम बताएंगे जो आप लोग कमेंट कीजिएगा। दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।